एवरीवन, मैं हूं आपकी उस्मान बतूल। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में जिसका टाइटल है India finally sent truck through Pakistan to Afghanistan, world affairs वालों की वीडियो है। तो चलते हैं और जानते हैं कि इस वीडियो में क्या है। चूँकि पहले जहाँ तक मैं जानती हूँ कि इंडिया ने ट्रक भेजे चाहे थे अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान ने उसको अलाउ नहीं किया था। और मैंने उसको कहा था कि मे बी सिक्योरिटी पर्पज़ हो, आपके ट्रक का कोई इश्यू हो जाए तो आ, इंडिया वाले कहेंगे कि पाकिस्तान वालों ने कोई टेररिस्ट एक्टिविटी को परफॉर्म किया है, तो इस वजह से उन्होंने ईरान ने उसके भेजे थे। लेकिन अब आ, दोनों दुश्मन कंट्री में पीस कायम हो गया कि इन्होंने एक दूसरे पर ट्रस्ट कर लिया। तो चलते हैं और जानते हैं वर्ल्ड अफेयर्स वालों की वीडियो को। पर आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल को भी और उस चैनल को जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, जिसका नाम है पाक गर्ल रिएक्शन, वो भी मेरा चैनल है, तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी वीडियोज़ को एंड तक एंड तक लाजमी देखा करें, मेरे लिए ये बहुत वर्थ it है। ठीक है, तो चलते हैं और देखते हैं वीडियो को। So let's check the video.
नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। सो फाइनली कई महीनों के बाद, बहुत ही लंबे समय के बाद पाकिस्तान फाइनली यहाँ पर मान गया है और इंडियन वीट, इंडियन गेहूं फाइनली अफगानिस्तान में पहुंचना स्टार्ट हो चुका है थ्रू पाकिस्तान। तो आ, हुआ यहाँ पर क्या है, इनिशियली इंडिया ने सिंपली यहाँ पर यह कहा था कि हम लोग अफगानिस्तान के लोगों को हेल्प भेजना चाहते हैं, वीट, मेडिसिन, तो हमको ट्रांजिट चाहिए। पाकिस्तान ने कई महीनों तक ब्लॉक करके रखा। फाइनली अब पाकिस्तान ने अजीब सा यहाँ पे एक रिक्वेस्ट रखी जिसमें टाइम बहुत वेस्ट होगा। ऑब्वियसली इन दी एंड यहाँ पर सफ़र अफगानिस्तान के लोग ही करेंगे क्योंकि जितना टाइम वेस्ट होगा उतनी लेट वहाँ पे लोगों को हेल्प मिलेगी। मगर पाकिस्तान ने एक अजीब सा फॉर्मूला निकाला कि पहले जो ट्रक्स हैं ये अफगानिस्तान से आएंगे इंडिया में, ठीक है, ये ट्रैवल करेंगे, उसके बाद जो ये ट्रक्स हैं उनमें इंडिया वीट डालेगा और फिर ये ट्रक्स पाकिस्तान में चेकिंग के बाद सीधा जाएंगे अफगानिस्तान में। तो ये प्रोसेस पाकिस्तान ने निकाला है। ईदर वे मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि ब्लॉकेड से तो अच्छा ही है कि फाइनली रास्ता यहाँ पर निकल गया है, इंडिया की ह्यूमैनिटेरियन एड अफगानिस्तान तक पहुंच रही है। और रिसेंटली इसके जो सीन्स हैं बहुत ही सुंदर सामने आए हैं। अफगानिस्तान के ट्रक्स पे तिरंगा लहरा रहा है, इंडियन वीट है।
मैं बहुत खुश हूँ, बहुत अच्छा लगता है हिंदी लोग मेरे।
तो बहुत ही ज़रा सुंदर नज़ारा है। अफगानिस्तान के ट्रक्स ये अटारी बॉर्डर पे रुके थे, यहाँ पर गेहूँ यहाँ पर लोड किया गया है। और मैं भी <laughs> यहाँ पर देख के स्माइल कर रहा था। अफगानिस्तान के जो ट्रक ड्राइवर्स हैं इनको भी पता है कि इंडिया पाकिस्तान की इक्वेशन क्या है। ये भी थोड़ा सा खेल गए, ट्रक पे बड़ा तिरंगा इन्होंने यहाँ पर लगा रखा है और ये ट्रक्स पूरे पाकिस्तान से होते हुए सीधा अफगानिस्तान पे पहुँचेंगे। एंड अच्छी बात है, देखिए मैं तो यहाँ पर यही कहूँगा। और रिसेंटली अगर हम देखें तो बिल्कुल एक तरफ कुछ नेगेटिव साइंस देखने को मिले हैं, फॉर एग्जांपल इमरान खान की नेगेटिविटी, मगर दूसरी तरफ पॉजिटिव साइंस भी देखने को मिले हैं। फॉर एग्जांपल कई जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट में आज के समय जो एडवाइजर्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, ये ओपनली कह चुके हैं कि Pakistan needs trade with India. तो दोनों देशों के मैं कहूँगा अच्छे रिलेशंस के बीच में आज के समय इमरान खान ही खड़े हैं, मगर ओवरऑल धीरे धीरे एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही है कि we need to move on. एक लेवल के बाद हमको कोऑपरेट करने की जरूरत है ताकि रीजन तरक्की करे, आसपास की बाकी कंट्रीज को भी हम हेल्प कर पाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल हमें मूव ऑन करने की ज़रूरत है।
और यहाँ पर मैं यही मेंशन करूंगा कि फाइनली जो ये गिफ्ट है from the people of India to the people of Afghanistan, ये अफगानिस्तान तक पहुंच पा रहा है दिल्ली डिक्लेरेशन की वजह से।
Afghanistan
मैं डॉक्टर एस जयशंकर को प्रॉपरली क्रेडिट दूंगा यहाँ पर कि उन्होंने बहुत ही अच्छे से एक अफगानिस्तान के इशू पर समिट ऑर्गेनाइज किया इंडिया में, जहां पर सारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज आए, रशिया आया, ईरान आया, और यहाँ पर साइन किया गया दिल्ली डिक्लेरेशन ऑन अफगानिस्तान, जहां पर साफ साफ लिखा था कि humanitarian assistance should be provided in an unimpeded direct and assured manner, मतलब कि बिना किसी रुकावट के ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुंचनी चाहिए अफगानिस्तान के लोगों तक। और ध्यान रखिएगा, हम ये जो असिस्टेंस है तालिबान को नहीं सेंड कर रहे। तालिबान चाहे हमको अप्रिशिएट करे, बोले कि इंडिया बहुत अच्छा काम कर रहा है, इंडिया की हम प्रशंसा करते हैं, मगर हमने अभी भी तालिबान को एक्सेप्ट नहीं किया, उनकी गवर्नमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया। ये सारा जो गेहूं है, सारी दवाइयां हैं, या तो डब्ल्यू एच ओ को जाती है या फिर वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के पास जाती है in Afghanistan.
W health organisation, world health organisation,
तो डिस्कस करते हैं इस topic को इन डेप्थ, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि रिसेंटली किस इंटरनेशनल संगठन ने, किस इंटरनेशनल ग्रुप ऑफ कंट्रीज ने ऑब्जर्व किया था अफगान वुमेन डेज को? ये काफ़ी हद तक न्यूज़ में था। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। आसियान देशों ने किया था, ये यूरोपियन यूनियन ने किया था, जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है उसने किया था, जीसीसी कंट्रीज, या फिर अफ्रीकन यूनियन ने।
European Union हो सकता है, तुक्का है, मुझे पता नहीं है।
कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ओके, सो वैसे अगर हम बात करें अफगानिस्तान की तो स्थिति जेन्युइनली खराब है। सर्दी वहाँ पर बहुत भयंकर पड़ी है और अभी भी आप देखोगे वहाँ पर सर्दी का टाइम अभी भी चल रहा है और रिपोर्ट किया गया है कि बहुत से लोग भुखमरी की वजह से मरे भी हैं यहाँ पर। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है the diplomat का, as temperatures drop the death toll climbs in Afghanistan. और सिंपली मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि इसका एक बहुत ही बड़ा रीज़न ये भी है कि यूएसए ने एड रोक दी अफगानिस्तान को। अफगानिस्तान के लोगों को एड मिलनी चाहिए थी यूएसए से करीब सेवन बिलियन डॉलर की। एक्चुअली एड भी नहीं है इसमें बहुत सारा पैसा अफगानिस्तान के लोगों का ही था, उनके एक्सपोर्ट का पैसा था। यूएसए ने क्या किया, इस सेवन बिलियन डॉलर में से 3.5 बिलियन डॉलर अपने पास रख दिए और बाकी 3.5 बिलियन डॉलर ये लोग कह रहे हैं कि ये लोग खुद खर्चेंगे अफगानिस्तान के लोगों की भलाई के लिए।
3.5 डॉलर दी।
इस पर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई थी कि किस तरीके से यूएसए ने रोक लिए हैं अफगानिस्तान के 3.5 बिलियन डॉलर एक ऐसे टाइम में जब वहां पर भुखमरी मची हुई है। तो बिल्कुल देखिए मेरे हिसाब से जो यूएस ने किया काफ़ी हद तक क्रूअल था, अनफेयर है। दुनिया भर के अफगान आज के समय प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके अगेंस्ट सोशल मीडिया पे और जगह भी। इवन आप अगर देखो अफगानिस्तान के जो फॉर्मर लीडर्स रह चुके हैं जैसे कि हामिद करजाई, ये भी ओपनली कह रहे हैं कि यूएस ने जो पैसे अपने पास रख लिए हैं, ये एक एट्रोसिटी की तरह है, जुल्म कर रहा है यूएस आज के समय अफगान के ऊपर। तो एक ऐसे टाइम में जब यूएसए की तरफ से हेल्प ना आ रही हो, जो हेल्प उनको चाहिए थी वो तो यूएसए ने रोक दी है।
जब उन्हें पैसे की ज़रूरत है।
इंडिया की जो ये हेल्प है, इंडिया जो फ्री में गेहूं दे रहा है अफगानिस्तान के लोगों को, ये मैटर करता है।
हम्म।
और यहाँ पर आप देख पाएंगे लिखा है, ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का नोटिफिकेशन है कि ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस टू अफगानिस्तान पचास हजार metric ton of wheat to the people of Afghanistan. इससे पहले आप अगर देखो तो इंडिया ने ऑलरेडी पाँच लाख डोजेस ऑफ कोवैक्सीन दी है अफगानिस्तान को। आ, फिर हमने बहुत सारे जो लाइफ सेविंग ड्रग्स के कंसाइनमेंट है ये भी भेजे हैं अफगानिस्तान में। और याद रखिएगा जो भी हम भेजते हैं दवाइयाँ वगैरह, ये सीधा जाती है या तो डब्ल्यू एच ओ के पास या तो जो इंदिरा गांधी हॉस्पिटल है इन काबुल, वहाँ पर इसको रिसीव किया जाता है। ना वीट वैसे मैं आपको बताऊं तो एक ऐसा ग्रेन है जो पूरे रीजन में मेरे हिसाब से पीस भी ला सकता है। और वीट के मामले में वैसे मैं आपको बता दूं कि इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है दुनिया में। दुनिया में सबसे ज़्यादा वीट प्रोड्यूस करता है चाइना, फिर सेकंड नंबर पे आपको मिलेगा इंडिया, तीसरे नंबर पे आपको मिलेगा रशिया। जी हाँ, रशिया की आबादी इवन दो यूएसए से बहुत ज़्यादा कम है, तब भी रशिया बहुत ही बड़े स्केल पर वीट करता है प्रोड्यूस। Now India की वैसे अगर हम बात करें तो इंडिया ने पिछले कुछ सालों में एक बहुत ही ज़्यादा रिमार्केबल अचीवमेंट करी है। ये अचीवमेंट है कि इंडिया एक एक्सपोर्टर बन गया है वीट का। हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ये सोचें कि इंडिया में हमारे पास इतना गेहूं काफ़ी पड़ जाता है कि हम अफगानिस्तान को सेंड कर रहे हैं पचास हज़ार मैट्रिक टन। तो वैसे मैं आपको बता दूं, देखिए आज के समय हमारे किसान इतना गेहूं ग्रो कर रहे हैं कि हमारी इंटरनल नीड पूरी हो जाती है, उसके बाद हम वीट एक्सपोर्ट भी करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख पाओगे जो फाइनेंशियल ईयर 21-22 था उसमें इंडिया के जो वीट के एक्सपोर्ट्स थे ये 872 मिलियन डॉलर के भी ऊपर चले गए थे। इंडिया बहुत ही जल्द आने वाले एक दो सालों में एक बिलियन डॉलर का, मतलब कि 7,500 करोड़ का वीट इंटरनेशनल मार्केट में बेचने वाला है। याद रखिएगा ये जो अमाउंट है 2016 में सिर्फ 50 मिलियन था, तो एक रिकॉर्ड तोड़, मैं कहूँगा फिनोमिनल ग्रोथ देखी गई है इंडिया के एक्सपोर्ट्स में इन वीट। इंडिया आज के समय गेहूं बहुत एक्सपोर्ट कर रहा है। प्राइमरली आप अगर देखें तो इंडियन गेहूं साउथ एशिया में ही लग जाता है, बांग्लादेश हमसे वीट बहुत इंपोर्ट करता है, उसके अलावा नेपाल है, मालदीव्स है, कुछ आसियान देश हैं। और ये मैं कहूँगा एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी अकॉम्प्लिशमेंट है इंडिया की, इंडिया के किसानों की, कि इंडिया फिर कई सालों के बाद री इमर्ज किया है as rice and wheat exporter. ना सिर्फ गेहूं बल्कि चावल भी हम बहुत ही बड़े स्केल पर एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
चावल भी।
और ये article world grain dot com का है, यूरोपियन पोर्टल है, इंडियन पोर्टल नहीं है तो कि हमारी तारीफ कर रहे हो यहाँ पर, बिल्कुल जो जेन्युइन फैक्ट्स हैं ये लोग पब्लिश करते हैं। अब एक तरफ आप अगर देखो तो इंडिया के फूड एक्सपोर्ट्स काफ़ी हद तक बड़े हैं। पाकिस्तान पिछले कुछ सालों में वीट के एक्सपोर्टर से बन गया है वीट का इंपोर्टर। यहाँ पर आप देख पाएंगे वर्ल्ड ग्रेन डॉट कॉम का ये आर्टिकल है, बहुत ही रिसेंट आर्टिकल है।
Pakistan shifts from wheat exporter to importer. और रिसेंटली ही 2021-22 में न्यूज़ आई थी कि पाकिस्तान ने तीन lakh ton of wheat import किया है, क्योंकि इनके यहाँ जेन्युइनली वीट की कमी पड़ गई थी।
इंपोर्ट की थी,
काफ़ी जगह इनकी जो खेती है पंजाब के एरिया में और इलाकों में ये फेल कर गई, उसकी वजह से इनको गेहूँ इंपोर्ट करना पड़ा।
नुकसान हो गया था।
और चाहे इमरान खान को अपनी पॉलिटिकल इमेज बचा के रखनी हो, वो सब अपनी जगह है। जो इनके फाइनेंस मिनिस्टर है, जो इनके एडवाइजर्स हैं, वो ओपनली कह चुके हैं कि पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली वीट इंपोर्ट कर रहा है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये आर्टिकल दी एक्सप्रेस ट्रिब्यून का है, पाकिस्तान का ही न्यूज़ आउटलेट है। चाहे शुगर हो या फिर वीट हो या कॉटन हो, पाकिस्तान दूर दराज के कंट्रीज से, चाहे ब्राज़ील हो या फिर कुछ केसेस में आ, कुछ जो अफ्रीकन कंट्रीज है, वेस्टर्न अफ्रीका की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ से ये लोग वीट और शुगर इंपोर्ट करते हैं, जिससे इनका फॉरेन एक्सचेंज और ज़्यादा खर्च हो रहा है। एक ऐसे टाइम में जब ये दूसरे देशों को कह रहे हैं कि कुछ बिलियन डॉलर्स हमारे बैंक में पार्क कर दो, तो आ, बिल्कुल मैं कहूँगा एक ख़राब पॉलिसी है आज के समय पाकिस्तान की। और बिल्कुल जब ये वीट के ट्रक इंडिया से होते हुए अफगानिस्तान जा रहे होंगे तो पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक थिंकर्स हैं वो भी सोच रहे होंगे काश ये ट्रक अपने यहाँ ही रुक जाते, क्योंकि पाकिस्तान को भी आज के समय नीड है वीट की। और मैं मानता हूँ कि फाइनली जो ये अभी के लिए ब्लॉकेड लगा हुआ है ट्रेड को लेकर, ये हटना चाहिए, ट्रेड स्टार्ट होना चाहिए। इससे पाकिस्तान के आम लोगों को ही फ़ायदा होगा। ऑब्वियसली पाकिस्तान में जो मिनिस्टर्स हैं, जो इनके प्राइम मिनिस्टर है, आर्मी के लोग हैं, उनको वीट की कमी होती नहीं होगी, मगर आम आदमी को जेन्युइनली होती है। तो मैं कहूँगा गेहूँ एक ऐसी चीज़ है जो इंडिया फीड कर सकता है, ना सिर्फ अफगानिस्तान, पाकिस्तान को भी, और इससे धीरे धीरे रीजन में भी कनेक्टिविटी इंप्रूव हो सकती है। क्योंकि देखो, मैं मानता हूँ कि इंडिया और पाकिस्तान का ट्रेड ऐसा नहीं है कि रातों रात बस खुल जाएगा। अभी पाकिस्तान ने एक हिपोक्रेटिक सा एक आप कह लीजिए बैन लगा रखा है इंडिया पे कि दवाइयाँ लेंगे मगर और जगह ट्रेड नहीं करेंगे। मुझे याद है मेजर गौरव आर्य ने ट्वीट करी थी एक बार कि अगर इंडिया पे प्रॉपर ट्रेड बैन लगाना है तो दवाइयाँ भी मत परचेज करो, अगर करना ही है उस तरीके से करना है अगर प्रॉपरली आपको ट्रेड बैन, तो ये भी एक ऑप्शन है। बट अभी भी पाकिस्तान का ट्रेड ब्लॉकेड आधा अधूरा सा है। मेरे हिसाब से कोई बड़ी बात नहीं है कि इन द फ्यूचर पाकिस्तान चीनी, वीट, कुछ हद तक कॉटन को लेकर जो ट्रेड में रिलैक्सेशन है ये लेकर आएगा, और धीरे धीरे रीजन में वापस ट्रेड स्टार्ट होगा, एक नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट होगा। क्योंकि मेरा ये मानना है कि ट्रेड कभी भी रुकना नहीं चाहिए। Trade is the life line of relations between the country. और इवेंचुअली अगर इस रीजन में भी प्रॉस्पेरिटी लानी है, जैसे कि ईस्ट एशिया में प्रॉस्पेरिटी आ रखी है, बाकी जगह काफ़ी तरक्की हुई है, इस रीजन में भी अगर प्रॉस्पेरिटी आनी है तो उसका सिंपल आंसर है थ्रू ट्रेड। तो अच्छी न्यूज़ है ओवरऑल अफगानिस्तान के लोगों के लिए अच्छी न्यूज़ है, और होपफुली इससे एक शुरुआत हो सकती है of better relations between India and Pakistan as well. ना वापस आते हैं हमने एमसीक्यू की तरफ के रिसेंटली किस इंटरनेशनल संगठन ने ऑब्जर्व किया था अफगान विमेन डे? तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन बी, यूरोपियन यूनियन। जी हाँ, यूरोपियन पार्लियामेंट ने रिसेंटली अफगान वुमेन डे होस्ट किया, एक के बाद एक इवेंट्स हुए और यहाँ पर डिस्कस किया गया कि किस तरीके से तालिबान के अंडर औरतों की बहुत ज़्यादा ख़राब हालत है अफगानिस्तान में।
देखा, मेरा तुक्का लग गया।
तो ये इशू यूरोपियन यूनियन ने प्रॉपरली रेस किया था रिसेंटली। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार
वेल काफ़ी अच्छी वीडियो थी। जैसे मैंने शुरू में बोला कि पहले ना ईरान के थ्रू इंडिया के ट्रक गए थे और मैंने ये बात मेंशन की थी कि मे बी उनको ये हो कि भी पाकिस्तान से कोई ना कोई अगर अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे कोई इशू बनता है तो उन्होंने यही कहना है कि पाकिस्तान वालों ने टेररिस्ट अटैक करवा दिया, पाकिस्तान वालों ने ये कर दिया वो कर दिया ना। तो अब जैसे कि उन्होंने बताया कि अफ़गानिस्तान से ट्रक आएंगे और ट्रक आके फिर वो पाकिस्तान के वो जो बॉर्डर है इंडिया बॉर्डर वहाँ रुकेंगे अटारी पे जैसे हम बता रहे हैं वो, और वहाँ से फिर वो लोड होंगे और फिर वहाँ से वो कंटिन्यू अपना जर्नी को करेंगे। तो आ, मेरे लिए भी मुझे इस बात पर हंसी आ रही थी कि ना एक तरह से तो इससे कॉस्ट बढ़ जाती है, यानी कि पहले ट्रक आएंगे वहाँ, ठीक है, पहले इंडिया के बॉर्डर आएंगे, ट्रक आएंगे अटारी बॉर्डर तक, वो वहाँ तक चल के आएंगे, उसके बाद फिर अफ़गानिस्तान से ट्रक आएगा पाकिस्तान के अटारी बॉर्डर पर, फिर वो वहाँ से भर के फिर दोबारा वो वापस अफ़गानिस्तान जाएगा। तो इससे ये होगा कि कॉस्ट बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन ये कि अगर इंडिया का ट्रक जाता तो फिर वो भी वहाँ तक जाता और फिर वो वापस आता, ठीक है। तो चलो ठीक है, the point is के उन्होंने कम अज़ कम थोड़ी सी नरमी को दिखाया और चलो ऐसे ही किया, लेकिन चलो कुछ तो किया ना। और सबसे जो जोकिंग पार्ट था वो वो यही था कि पूरे पाकिस्तान में से होते हुए वो इंडिया का झंडा लहराते हुए, वो बड़ा सारा झंडा लहराते हुए वो जाएंगे, तो सबको जो देखेगा ना उसको पता चलेगा भी अच्छा भी इंडिया से एड आई और वो अफगानिस्तान जा रही है, ठीक है, और वो पाकिस्तान के रास्ते से जा रही है। तो इसका फ़ायदा ये भी है कि ईरान के थ्रू अगर अगर वो एड जाती है ना तो फिर ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो इससे ये होगा कि इससे भी एक फ़ायदा ये है कि ट्रांसपोर्टेशन कम हो जाता है और ईजिली वो चला जाता है। तो देर आए दुरुस्त आए, थोड़े आए ज़्यादा है, लेकिन ये कि बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने थोड़ा सा मार्जिन रखा और जाने दिया, ठीक है। क्योंकि इसमें ये होता है कि अब पाकिस्तान की भी थोड़ा सा तो एक इमेज आएगा ना, पॉजिटिव इमेज आएगा कि उन्होंने चलो अलाउ किया, चलो थोड़ा सा किया, लेकिन ये कि उन्होंने किया, इससे होगा कि आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूवमेंट की तरफ चांसेस हैं। और ये बात हकीकत है, मैं भाई की सर की बात से एग्री करूँगी कि ट्रेड कभी भी नहीं रुकनी चाहिए कंट्रीज़ के दरमियान, ठीक है, वो डेफिनेटली वो लाइफ लाइन होती है, ठीक है। उससे ये बात हकीकत है कि अगर हम दूसरे मुल्कों से अगर इंपोर्ट करते हैं कोई चीज़, ठीक है, तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है, क्योंकि ट्रैवलिंग जो बढ़ती है ना, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस की वजह से उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है, ठीक है। और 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 उस टाइम पे जब हमें वाकई ही बहुत ज़्यादा ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत है अपने बैंक्स में रखने के लिए, ठीक है ना, तो ऐसे में आ, हमारे लिए मुश्किल है। लेकिन ये कि अब thanks to Imran Khan के उन्होंने ना ये पॉलिसी को भी लॉन्च किया है कि जिस तरह हमने हमें गंदम हमने ना इम्पोर्ट की ना कि बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तान में गंदम का बहुत इशू आ रहा था इक्कीस में बीस में कोरोना की वजह से ना, तो उन्होंने बोला कि मौसम की ख़राबी की वजह से कि वो वेदर फोरकास्ट से वो पता चल जाएगा कि इस इलाके में ये नुकसानात होंगे, तो फिर वो उसके उसके लाए अमल बनाएंगे, ठीक है। तो आ, ये आ, मतलब थोड़ा है, लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूवमेंट की तरफ चांसेस हैं, ठीक है। अगर ये हमारी गवर्नमेंट सिंसियर रहती है लोगों के साथ और लोग गवर्नमेंट के साथ सिंसियर रहते हैं तो पॉजिटिविटी की चांसेस जो है ना वो मुल्क की ग्रोथ के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो मैं यही चाहूँगी कि दोनों कंट्रीज़ दोनों रीजन में फ़ायदा हो, ठीक है। क्योंकि जो सुपीरियर फोर्सेज होती हैं, जैसे कि इस्टेब्लिशमेंट होती है, जैसे कि पॉलिटिशियंस होते हैं, वो अपने थोड़े से फ़ायदे के लिए या अपनी मेंटल सिकनेस कह लो या मेंटल इमोशनल बिहेवियर की वजह से वो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, लेकिन उसकी वजह से जो गरीब इंसान होता है, जो लोअर के जो लेवल के लोग होते हैं, वो बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं, ठीक है? तो प्लीज़ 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 आप अपनी पॉलिसीज़ के अंदर थोड़ी सी हम्बलनेस लेके आए ताकि इंडिविजुअल पर्सन को फ़ायदा हो, ठीक है? क्योंकि जो अपर क्लास है उसको फ़र्क नहीं पड़ता और जो मिडिल क्लास है वो एक एवरेज ज़िंदगी गुजारती है, जो लेकिन लोअर क्लास होती है ना, उनकी ज़िंदगी जान हशरातुल अर्ज़ की तरह हो जाती है। इस तरह की पॉलिटिशियन से, कि पॉलिटिशियन इंस्टेबिलिटी से और और ये जो एक्सपेंसेस होते हैं मतलब उनकी जो जो एक पर पर कैपिटल कॉस्ट होती है ना, पर पर्सन कॉस्ट होती है, वो बहुत कम होती है, ठीक है? तो उसमें उनका सर्वाइवल जो होता है ना, वो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए उनके सर्वाइवल ईजी रहे तो हमें भी अपने अंदर और अपने बिहेवियर के अंदर हम एक ऐसा इमेज कायम करना चाहिए कि तो हमारे पूरे रीजन में हमेशा पॉजिटिविटी रहे और हमें फ़ायदा हो। क्योंकि जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बात की थी कि हमें अपने नेबर्स के साथ ज़्यादा अच्छे टर्म्स एंड कंडीशन रखनी चाहिए, क्योंकि वो हमें प्रॉब्लम होगी तो वो वो हमारी तरफ ज़्यादा तेज़ी से आएंगे as compare to those countries जो हमसे बहुत दूर है, ठीक है? तो बहुत अच्छा स्टेप है, बहुत अच्छी वीडियो थी भाई, सर ने बहुत अच्छी वीडियो आप लोगों को दिखाई, आप लोगों को इससे एक पॉजिटिव इमेज भी बिल्ड होता है इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशनशिप के दरमियान। और ये बात कि ये वीडियो हमें ये सिखाती है कि जिस तरह इंडिया अफ़गानिस्तान की मदद कर रहा है कि मतलब उनके पास इतने हैं कि वो अपनी ज़रूरतों को पूरा करके अपने दूसरे मुल्क जो उनके साथ रहते हैं उनकी भी मदद कर रहा है। इस बात के बरक्स के वो लोगों का रिलीजन क्या है, इस बरक्स के वो आपके साथ दोस्त हैं या दुश्मन हैं, ठीक है। जिसने उन्होंने बोला कि हम हम तालिबान हुकूमत को सपोर्ट नहीं करते, लेकिन इंसानियत के लिए हमारे दिल में हम्बलनेस है, हमारे दिल में काइंडनेस है, तो उसके लिए हम अपना गंदम वहाँ भेज रहे हैं। तो इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें भी अपनी जो ग्रोथ है अपनी कंट्री की, ठीक है, हमें भी इतनी करनी चाहिए कि हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करके किसी और इर्द इर्द गिर्द के मुल्क जो हमसे कम है हम उनको सपोर्ट कर सकें विदाउट एनी कंडीशन, ठीक है, लॉस एंड उसको मार्जिन को रख के, ठीक है, हमें उनकी मदद करनी चाहिए। तो इससे हमें ये सीखने को मिलता है। और दूसरा ये बात मिलेगी कि दुनिया में इंसानियत अभी बाकी है, ठीक है, जो लोग दुनिया में ऐसी कंट्रीज़ या ऐसे लोग भी हैं जो रेसिस के ऊपर, रिलीजन से ऊपर और जोग्राफिकल जो डिवीज़न होती है उससे ऊपर भी इंसानियत के लिए कुछ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इस वीडियो में पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। तो हमें इंडिया से भी कुछ सीखने को चाहिए और हमें ये भी चाहिए कि हम भी अपनी पॉलिसीज़ के अंदर इतना पॉजिटिव एटीट्यूड को दिखाएं कि हम भी किसी की मदद करें। तो काफ़ी अच्छी वीडियो थी, पर आप लोगों से प्लीज़ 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 गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और जिन लोगों ने मेरी वीडियो को एंड तक देखा उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप खुश रहें जहाँ भी रहें, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे इस चैनल को भी और पाक गर्ल रिएक्शन के, के चैनल को भी, और उसका लिंक और मेरे तमाम सोशल अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और इस वीडियो को का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप वर्ल्ड अफेयर्स वालों की वीडियोस को जाकर डिटेल में देखें और उनकी वीडियोस को लाइक शेयर सब्सक्राइब उनके चैनल को भी ज़रूर करें, ठीक है। तो मिलते हैं अभी किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें, अल्लाह हाफ़िज़।